हेलो फ्रेंड्स, सुपर संडे के एक और महामुकाबले में आप सभी लोगों का स्वागत है। सीपीएल के दो मैचेस खेले जाएंगे, डबल हीडर मैचेस खेले जाएंगे। जो पहला मुकाबला खेले जाने वाला है Saint Lucia Kings versus Barbados Royals के बीच में। तो कौन सी टीम आज का मैच विन कर सकती है भाई? क्या क्विंटन डिकॉक आज भी पचास या सौ करने वाला है या फिर फ्लॉप होने वाला है? ठीक है, किससे डिकॉक को बच के चलना है? अगर डिकॉक को अगर आप लोग सीवीसी कर रहे हो तो उससे पहले एक बार इस वीडियो को ज़रूर वॉच करना, क्योंकि आज मुझको लगता है नाइन्टी परसेंट चांसेस है कि आज क्विंटन डिकॉक फ्लॉप हो सकते हैं। मैं ऐसा क्यों कह रहा हूँ आप लोगों को प्रमाणित करके बताने वाला हूँ। तो बस अगर आपने वीडियो पे क्लिक किया तो फुल वॉच ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। मैं देखो सबसे पहले आप लोगों को पॉइंट्स टेबल दिखा देता हूँ। तो बिहार की टीम टॉबल टेपर टीम है, टेबल टॉपर टीम है, छः में से पाँच मैच को विन किए, एक मैच को मात्र हारी है। SLK की टीम छः में से चार मैच को विन की है, दो मैच को हारी है। वैसे दोनों टीम प्रमुख यहाँ पे टीम रहने वाली है क्वालिफाई करने के लिए, लेकिन आज भी इन दोनों टीमों को बहुत अच्छी क्रिकेट खेलनी पड़ेगी। तो बात करते हैं सबसे पहले SLK टीम से स्टार्ट करते हैं। भाई वीडियो को आप लोग स्टार्टिंग में लाइक कर देना। और तो यहाँ पे चलिए, मैं आपको डिसअपॉइंट बिल्कुल नहीं करूँगा। तो वीडियो पे आपने क्लिक किया तो बहुत मज़ा आएगा। फैफ डुप्लेसिस के साथ आप लोगों को जॉनसन चार्ल्स ओपन करते हुए दिख जाएंगे। वैसे फॉर्म वाइज दोनों अच्छे खिलाड़ी हैं, फॉर्म में भी दोनों बहुत ही बेहतरीन है और जनरली अपने टीम के लिए दोनों अच्छी पारियां खेलते हैं। आप दोनों का रिसेंट फॉर्म भी देख सकते हो। अकीम अगस्टी की बात करते हैं तो इनको भी लगभग जब जब मौका मिलता है ठीक ठाक परफॉर्मेंस करके दे सकते हैं। स्मॉल लीग के पॉइंट ऑफ व्यू से तो वह ये वैसे काफ़ी रिस्की प्लेयर रहेंगे, लेकिन ग्रैंड लीग में ये परफेक्ट खिलाड़ी हो जाएंगे because one down खेलने वाले हैं। रोस्टन चेस का ध्यान रखना, ये आप लोगों को टू डाउन बैटिंग करेंगे, प्लस तीन से चार ओवर बॉलिंग भी करके दे सकते हैं, इंपॉर्टेंट हो जाएंगे। Right arm off break bowling करते हैं, सामने लेफ्ट हैंडर हैं, क्विंटन डिकॉक ही लेफ्ट हैंडर हैं। मैं अभी आपको डेटा इनका दिखा दूंगा। इंपॉर्टेंट अगर चार नंबर पे बैटिंग करें तो। बाकी टीम साइफर्ट, अकीम अगस्टी वाले प्लेस पर अगर टीम साइफर्ट खेले ना तो ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। मैंने पहले भी कहा है, वैसे फॉर्म देखिएगा टीम साइफर्ट का उतना कोई प्रभावित वाला नहीं देख रहा है, लेकिन यही बात है कि इनका बैटिंग क्रम काफ़ी नीचे है। उसके बाद दोस्तों भानुका राजापक्से की बात करते हैं तो इन्होंने ज़्यादा कुछ परफॉर्मेंस नहीं किया है। इनका वही है कि एक मैच में चलते हैं, चार मैच में फ्लॉप होते हैं। डेविड वीज की बात करते हैं, राइट हैंड बैटिंग करेंगे, right arm medium fast bowling करेंगे। पिछले मैच में तैंतालीस रनों की नॉक खेले थे, चार ओवर कंप्लीट किए थे, भले कोई विकेट ना मिला हो लेकिन इंपॉर्टेंट है अगर अगेन ये बैटिंग बॉलिंग करते हैं तो। सैंड्रिक डिस्क्रैक्ट की बात करते हैं, ग्रैंड लीग में चाहो तो ट्राई कर लेना, स्मॉल लीग के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी रिस्की है। अल्जारी जोसेफ कंटिन्यूसली अपनी टीम के लिए विकेट निकाल रहे हैं, चाहे किसी भी इनिंग में बॉलिंग करें, इंपॉर्टेंट है। खैरी पेयरे सेकंड इनिंग में इंपॉर्टेंट हो जाएंगे, पिछले मैच में खैर तीन विकेट निकाल के आ रहे हैं, लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स बॉलिंग करते हैं, सामने राइट हैंडर हैं। बाकी Noor Ahmad left arm chinaman bowling कर रहे हैं, कंटिन्यूसली इन्होंने विकेट निकाला है अगर एक आध मैच को छोड़ दिया जाए तो। तो ये देखो SLK टीम के कुछ ग्यारह खिलाड़ी हो सकते हैं। अगर देखो बिहार के तरफ से बात की जाए तो क्विंटन डिकॉक के साथ कैदी मैलिन ओपन करेंगे। मतलब मैं आपको बताऊं ना भाई कि ये जो टीम है क्विंटन डिकॉक पे काफ़ी ज़्यादा रिलाई कर रही है और क्विंटन डिकॉक ने इन लोगों को बहुत मतलब खतरनाक परफॉर्मेंस किया है। लीडिंग रन स्कोरर हैं, जहां पे नब्बे की औसत से इन्होंने इस सीपीएल रन बनाया है। पिछले मैच में उनसठ not out इन्होंने किया था, मैच विन करवाए थे।
उससे पहले शतक आया था। आज इसी को देखते हुए काफ़ी ज़्यादा जनता अपनी टीम में इनको सीवीसी करेगी। आपको नहीं करना है, किसको करना है वो भी मैं आपको बता दूंगा। बाकी क्या नाम है इनका, कैदी मैलिन की बात करते हैं तो 25-22 पिछले दो मैच से इनका परफॉर्मेंस है। स्मॉल लीग में रिस्की है लेकिन ग्रैंड लीग में इंपॉर्टेंट हो जाएंगे। आलेक टेक्टेंजी का भी कुछ खासा परफॉर्मेंस नहीं है, जीएल में ट्राई कर लेना क्योंकि बैटिंग डाउन बहुत अच्छा है। रकीम कॉर्नवाल की बात करते हैं तो पिछले मैच में चार ओवर की बॉलिंग किए थे, पाँच विकेट इन्होंने निकाला था भाई। वैसे ये बैटिंग के लिए ज़्यादा मशहूर हैं लेकिन बॉलिंग भी करते हैं तो इंपॉर्टेंट है। रोमन पॉवेल की बात करते हैं तो पिछले मैच में सात किए थे, हार्ड हिटर बैटर हैं, टीम के कैप्टन है, हिटिंग एबिलिटी गजब की है और जनरली अपनी टीम के लिए अच्छा परफॉर्मेंस करते हैं। अच्छा, एक बार फिर से मैं रकीम कॉर्नवाल पे आना चाहूँगा। देखो उससे पहले इनका ओवर कट रहा था और ओवर कटेगा तो ये कुछ नहीं करेंगे, लेकिन अगर ये तीन से चार ओवर की बॉलिंग कर देते हैं अगेन इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं और उम्मीद है कि आज के मैच में भी ये बॉलिंग ज़रूर करेंगे। डेविड मिलर जो रोमन पॉवेल काम करेंगे सेम डेविड मिलर भी करते हैं, हार्ड हिटर बैटर हैं, अगर टॉप ऑर्डर फ्लॉप होगा तो इंपॉर्टेंट हो जाएंगे या फिर हिटिंग चाहिए होगी तो इनको ऊपर भी प्रमोट किया जा सकता है। जैसन होल्डर पिछले मैच में दो ओवर की बॉलिंग किए थे, कोई विकेट नहीं मिला था, बैटिंग भी ठीक ठाक करते हैं, इंपॉर्टेंट खिलाड़ी हैं। नईम यंग को ड्रॉप कर देना, ग्रैंड लीग में चाहो तो ले लेना। महेश तीक्षणा पिछले दो मैच से विकेट नहीं मिला है, right arm off break bowling करते हैं, मैं अभी आपको दिखाऊंगा सामने कितने लेफ्ट हैंडर हैं। नवीनुल हक की बात करते हैं तो पिछले मैच में तीन विकेट निकाले, फर्स्ट इनिंग के बॉल में इंपॉर्टेंट है, चेजिंग के साइड रिस्क टेकर जो हैं वो इनको ड्रॉप करने का रिस्क ले सकते हैं। ओबेड मकोई दोनों पारी में इंपॉर्टेंट है। थोड़ा सा लॉजिकल चीज़ मैं आप लोगों को बता दूं, देखो यहाँ पे लेफ्ट हैंडर की बात की जाए, बीआर की तरफ से क्विंटन डिकॉक लेफ्ट हैंडर है, आलिक टेक्टेंजी लेफ्ट हैंडर है, फिर नीचे आइएगा तो डेविड मिलर आप लोगों को लेफ्ट हैंडर देखने को मिल रहे हैं। अब देखो लॉजिक क्या कहती है कि जब जब लेफ्ट हैंडर सामने आता है right arm off break bowler bowling करता है, और अगर SLK की टीम में देखा जाए तो रोस्टन चेज आरओबी आप लोगों को बॉलिंग करते हैं, मतलब कि right arm off break bowling करते हैं। और कैप्टन अगर इस चीज़ पे फोकस करता है, जो कि महेंद्र सिंह धोनी इस चीज़ पे काफ़ी फोकस करते हैं, तो ये आज आप लोगों को हो सकता है पावर प्ले में भी बॉलिंग करते हुए दिख जाएं, जो कि क्विंटन डिकॉक ओपन करने वाले हैं, ठीक है। अगर सामने से लेफ्ट हैंडर SLK की टीम में देखा जाए तो यहाँ पे एकिम अगस्टी एक लेफ्ट हैंडर है, फिर नीचे देखिएगा तो भानुका राजापक्सा आप लोगों को लेफ्ट हैंडर देखने को मिल रहे हैं, फिर बहुत नीचे सेंट्रिक डिस्क्रैक्ट लेफ्ट हैंडर देखने को मिल रहे हैं। अब अगर इधर देखा जाए तो महेश तीक्षणा जो कि आप लोगों को right arm off break bowling करते हैं, और लॉजिक ये कहती है कि जब जब लेफ्ट हैंडर सामने आता है right arm off break bowler bowling पे लग जाता है, ठीक है। और सेम इसी प्रकार ये लॉजिक आप इस तरह लगा सकते हो कि अगर राइट हैंडर बैटिंग करेगा तो जो bowler left arm orthodox bowling करता है, जैसे कि सामने देखो खैरी पियरे SLK की टीम में है, तो राइट हैंडर को लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स बॉलर से काफ़ी बचना पड़ेगा। और इनके टीम में, बीआर की टीम में कोई भी आप लोगों को लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स बॉलर देखने को मिल नहीं रहा होगा। अच्छा, जो खिलाड़ी बेंच पे हैं आप उनका डेटा देखना चाहो तो देख सकते हो, जैसे केशव महाराज हो गए, दुनित विला लगे अगर खेलते हैं तो मस्ट पिक वाले खिलाड़ी हैं। बाकी सामने से मैथ्यू फोर्ड अगर खेलते हैं, ओवर ना कटे तो इंपॉर्टेंट हो सकते हैं।
मैच डिटेल देख लेते हैं तो मैच नंबर 22 खेला जाएगा। लगभग इसी के साथ 70 टू 80 परसेंट सीपीएल के मैचेस खत्म हो चुके हैं और हम लोगों को पता चल चुका है कि कौन सी टीम टॉप फोर में फिनिश करने वाली है। फिर भी क्रिकेट है, बीते दो तीन दिनों में कुछ उल्टा पुल्टा ना हो तो। 21 सितंबर 2024 सात बज के तीस मिनट डबल हीडर के मैचेस हैं, शाम को ये मैचेस है, बहुत अच्छा मैच रहेगा। प्रोविडेंस स्टेडियम गुयाना में होने वाला है मुकाबला। अब देखो ये विकेट की बात की जाए तो बैलेंस्ड विकेट मानी जाती है, जो खास तौर पे जो तेज गति के बॉलर्स हैं, जो तेज गति के बॉलर्स हैं उनको ये विकेट काफ़ी हेल्प करने वाली है। बाकी देखो ओवरकास्ट कंडीशन भी रहने वाला है, बूंदाबांदी के आसार हो सकते हैं, लेकिन उम्मीद है कि आज के मैच में आप लोगों को पूरा ओवर मुकाबला देखने को मिले। ठीक है, काफ़ी लेस चांसेस है बूंदाबांदी के। एवरेज स्कोर की बात की जाए तो 160 टू 170 आप लोगों को बनता हुआ दिख जाएगा। पिछले पाँच मैचों के बेस पे बता रहा हूँ, पचहत्तर विकेटें गिरी हैं। ठीक है, जहाँ पे देखो छियालीस विकेट जो है तेज गति के बॉलर्स ने निकाला है, उनतीस विकेट स्पिन बॉलर्स ने निकाला है। तो जो 70 परसेंट विकेटें हैं वो तो आप लोगों को तेज गति के बॉलर्स ही निकालेंगे, बाकी जो बचे 30 परसेंट विकेट वो आप लोगों को स्पिन बॉलर्स निकालते हुए दिख जाएंगे। वेन्यू पे अगर बात किया जाए कुछ टॉप परफॉर्मर खिलाड़ी की तो रिवाल्डो क्लार्क एक मैच में चौवन एवरेज रन इस वेन्यू पे करते हैं, फैफ डुप्लेसिस तीन मैच में अड़तालीस एवरेज रन करते हैं, भानुका राजापक्सा तीन मैच में चालीस एवरेज रन इस वेन्यू पे करते हैं। बॉलिंग से नईम यंग एक मैच में ऑन एन एवरेज तीन विकेट और डेविड वीज पाँच मैच में ऑन एन एवरेज दो विकेट इस वेन्यू पे निकालते ही निकालते हैं। अल्जारी जोसेफ पाँच मैच में 1.4 विकेट। तो इस चीज़ का आप चाहो तो स्क्रीनशॉट ले सकते हो। रिसेंट जो मैचेस इस वेन्यू पे खेले गए हैं, देखो टीकेआर की टीम पिछला मैच चौरानवे बना के पूरी टीम ऑल आउट हो गई थी, जहां पे गुयाना की टीम मात्र एक विकेट खोती है, मैच को विन करती है। छह विकेट तेज गति के बॉलर्स, पांच विकेट स्पिन बॉलर्स। फिर यहाँ पे देखो गुयाना की टीम एक सौ बयासी बनाती है। जमाइका की पूरी टीम सेकंड इनिंग में ऑल आउट होती है, जहां पे भाई 11 विकेट तेज गति के बॉलर्स, चार विकेट स्पिन बॉलर्स। फिर यहाँ पे गुयाना की टीम एक सौ छाछठ बनाती है, टीकेआर की टीम एक सौ सड़सठ बना के चेज कर जाती है, पांच विकेट पेसर, चार विकेट स्पिनर। SLK की टीम 125 बनाती है, जमाइका की टीम अगेन इसको चेज करती है, जहां पे छह विकेट पेसर, आठ विकेट आप लोगों को स्पिन बॉलर्स ने निकालते हुए दिख रहे हैं। अगर देखो वैसे स्कोरिंग पैटर्न की बात की जाए तो ऐसा कोई पैटर्न यहाँ पे तो फॉलो नहीं हो रहा है कि 160 170 ही स्कोर बन रहा है, लेकिन जो मैं आपको बता रहा हूँ कि ये जो स्कोरिंग है एवरेज स्कोर 160 यहाँ पे रहने वाला है, तो आप इसी को ध्यान में रख के अपनी टीम क्रिएट करना। बाकी जो विकेटें हैं, जो मुझे लगता है 70 परसेंट जो विकेट है तेज गति के बॉलर्स, बाकी 30 परसेंट विकेट आप लोगों को स्पिन बॉलर्स निकालते हुए दिख जाएंगे। बाकी देखो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में telegram चैनल का लिंक है, क्योंकि आफ्टर टॉस जो भी फाइनल टीम फाइनल अपडेट होती है, जो भी आप लोगों को अपडेट करना पड़ेगा मैं वहीं पे कर पाऊंगा, तो डिस्क्रिप्शन को चेक कर लेना। बाकी Whatsapp चैनल का भी लिंक है, आप लोग वहां पे भी ज्वाइन हो जाना। जब दोनों टीम आपस में खेलती है तो कुछ टॉप परफॉर्मर खिलाड़ी, ज़्यादा खिलाड़ी तो नहीं है, दो ही खिलाड़ी हैं यहाँ पे। फैफ डुप्लेसिस छः मैच में दो सौ चौंतीस रन, चौरासी हाईएस्ट स्कोर है। अल्जारी जोसेफ नौ मैच में बारह विकेट देखने को मिल रहे हैं।
अब देखो प्लेयर्स बैटल देख लेना, आज बहुत काम आने वाला है। ग्रैंड लीग में तो ये इंपॉर्टेंट होता ही है, लेकिन आज स्मॉल लीग में भी जो लोग रिस्क टेकर हो, मैं बता दूंगा किस प्रकार से अप्लाई करना है। फैफ फैफ डुप्लेसिस देखो नवीनुल हक से तीन बार फंसे हैं, जैसन होल्डर से दो बार फंसे हैं। जैसन होल्डर को तो ठीक ठाक इन्होंने रन भी किया, लेकिन नवीन जो कि ओपन में बॉलिंग करेंगे, फैफ जो कि ओपन में बैटिंग करेंगे, तो अगर इनसे बच जाएंगे तो स्कोरिंग कर सकते हैं, अदरवाइज ये पावर प्ले में अपना विकेट फेंक के जा सकते हैं। जॉनसन चार्ल्स भी होल्डर से दो बार फंसे हैं, लेकिन ठीक ठाक रन भी किए हैं। बाकी नवीन से देखो यहाँ पे जॉनसन चार्ल्स भी एक बार फंसे हैं, रोस्टन चेज विला लगे ने एक बार, नवीनुल हक ने एक बार आउट किया है, टिम साइफर्ट को विला लगे ने एक बार, तीक्षणा ने एक बार आउट किया है। बाकी इसी प्रकार सामने से देखो क्विंटन डिकॉक मैथ्यू फोर्ड से एक बार आउट हुए हैं, जोसेफ से एक बार आउट हुए हैं। क्विंटन डिकॉक को तो पूरी दुनिया ले जाने वाली है और बिल्कुल ले भी जाना चाहिए, नो डाउट। जिस प्रकार इन्होंने परफॉर्मेंस किया भाई, 90 की एवरेज है, जो कि किसी भी लीग में बहुत बड़ी बात होती है भाई, भाई बहुत बड़ी चीज़ होती है 90 के एवरेज। अगर आप 30-35 के एवरेज से रन बना रहे हो ना तो बहुत अच्छा आपका परफॉर्मेंस है। ये तो ट्रिपल पे चल रहे हैं, ठीक है, लेकिन इनको आज बचना पड़ेगा। किससे बचना पड़ेगा? अल्जारी जोसेफ से, जो कि विकेट टेकिंग, जो विकेट टेकिंग एबिलिटी इनकी बहुत खतरनाक है और ये दोनों पावर प्ले में भिड़ने वाले हैं। क्विंटन डिकॉक अगर इनसे बच जाएंगे तो हो सकता है परफॉर्मेंस करके दें, अदरवाइज अपना विकेट इनको फेंक सकते हैं या फिर रोस्टन चेज इनको आज फंसा सकते हैं, जहां तक मुझे फील आ रहा है। रकीम कॉर्नवाल जोसेफ ने दो बार आउट किया और काफ़ी फंसते हैं। रकीम कॉर्नवाल जैसा खिलाड़ी जो कि मन, आ, मन में ठान के आता है कि कोई भी बॉलर आए सामने बस मारना है भाई, ग्यारह गेंदों में दो रन बनाए हैं, ठीक है, और दो बार आउट होकर गए हैं। बाकी रोमन पॉवेल खैरी प्यारी से दो बार फंसे हैं। तो इस चीज़ का आप लोग चाहो तो स्क्रीनशॉट ले सकते हो। रिसेंटली बात करते हैं जब दोनों टीम आपस में मैचेस खेली है तो कौन से टॉप परफॉर्मर खिलाड़ी होते हैं। SLK की टीम एक सौ पंचानवे करती है, पूरी br की टीम एक सौ पाँच करके ऑल आउट हो जाती है। देखो टॉप परफॉर्मर खिलाड़ी जॉनसन चार्ल्स के अठहत्तर रन है, अल्जारी जोसेफ तीन विकेट, खैरी प्यारी मैथ्यू फोर्ड के एक एक विकेट है, नईम यंग के बीस रन बीस रन है, जैसन होल्डर अठारह रन दो विकेट, रकीम कॉर्नवाल के अठारह रन, ओबेड मकोई के एक विकेट है। फिर यहाँ पे देखो SLK की टीम दो सौ एक करती है, अगेन br की टीम एक सौ सैंतालीस करती है, ऑल आउट हो जाती है। फैफ डुप्लेसिस के छियालीस रन है, जॉनसन चार्ल्स के तीन विकेट है, माफ कीजिएगा तीस रन है, मैथ्यू फोर्ड के तीन विकेट है, खैरी पैरी के एक विकेट है, रोस्टन चेस चौदह रन एक विकेट, सैंड्रिक डेस्क्रैक्ट के एक विकेट है। सामने से नई नईम यंग जो कि एज अ बॉलर खेलते हैं वो बैटिंग से परफॉर्मेंस दोनों मैच में किए हैं। ऊपर में भी बीस का यहाँ पे नाम है, नीचे में भी अड़तालीस के साथ नाम है भाई, होल्डर चार विकेट। फिर नीचे आइएगा तो अगेन देखो जॉनसन चार्ल्स का नाम है, यहाँ पे br की टीम इस मैच को विन करती है। अल्जारी जोसेफ तीन विकेट के साथ है, सामने से मिलर को उनतीस रन और मोकोई होल्डर के एक एक विकेट है, डेविड वीज के अट्ठाईस ऊपर, रोस्टन चेस के एक विकेट है। नीचे आइएगा तो क्विंटन डिकॉक यहाँ पे चौबीस के साथ, रकीम कॉर्नवाल बत्तीस के साथ, मिलर चौबीस नॉट आउट के साथ, फैफ डुप्लेसिस सैंतालीस not out, Alzarri Joseph उनतीस रन दो विकेट, बाकी डेविड विज के एक विकेट। अब दोनों टीमों के रिसेंट फॉर्म है, अगर आप चाहो तो यहाँ से देख सकते हो, दोनों टीम अच्छे पायदान पे। वैसे मैंने जो स्टार्टिंग में आप लोगों को पॉइंट्स टेबल दिखाया और उम्मीद है जो लोग वीडियो स्किप करके नहीं देखते वो मेरी बातें अच्छे से समझ भी पाते होंगे।
बाकी देखो स्मॉल लीग में क्या करना है, सेफ कैप्टन वाइस कैप्टन आप लोगों को Quinton de Kock, Jason Holder, Rahkeem Cornwall, Faf du Plessis, जिनको कि दुनिया करके लाने वाली आप भी बिल्कुल कर सकते हो, कोई दिक्कत की बात नहीं है। ग्रैंड लीग में जो कि एक करोड़ डेढ़ डेढ़ करोड़ की ग्रैंड लीग लगी है, उसमें आप लोगों को Roston Chase, David Weir, Noor Noor Ahmad और जॉनसन चार्ल्स को अपना सीवीसी करके चलना है। बाकी चलिए देखते हैं आज के मैच से रिलेटेड हमारी क्या कुछ फैंटेसी टीम बन के रेडी हो रही है। दोस्तों देखो स्टार्ट करते हैं विकेट कीपर सेक्शन से। उम्मीद है कि आप लोग वीडियो देखकर समझ कर यहाँ पे आ रहे होगे, तभी देखो जो चीज़ें मैं आपको बताऊंगा समझाऊंगा आप लोग अच्छे से समझ पाओगे। भाई तेरह मिनट की वीडियो है और अगर आप तेरह मिनट की वीडियो नहीं देख पाते हो तो फिर आप भाई फैंटेसी में क्यों मतलब आते हो मंशा लेके कि आज डेली का मतलब विन करके निकलना है। तो अगर आप इतना टाइम नहीं दे सकते हो तो फिर कोई मतलब बनता नहीं है, ठीक है। क्योंकि मैं फैंटेसी यूट्यूबर होकर मैं सिर्फ अपनी बात नहीं कर रहा हूँ, जो भी भाई यूट्यूब पे काम करते हैं दिन की दो तीन वीडियो अगर ईमानदारी से आप लोगों के लिए अपलोड कर रहे हैं तो आपका भी फर्ज बनता है कि वीडियो को फुल बात जरूर कीजिएगा। बाकी देखिए telegram के चैनल पर रहिएगा, जैसे मैंने स्टार्टिंग में भी बताया है, क्योंकि टॉस के बाद जो भी अपडेट आएगी मैं आप लोगों को आफ्टर टॉस यहीं पे बता पाऊंगा। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, चेक कर लीजिएगा। बाकी देखिए Choice 11 और Boom11 दोनों एप्लीकेशन पे साइन अप कर लीजिएगा। No Tds No Gst, तीस परसेंट का जो आप टैक्स देते हो इन दोनों एप्लीकेशन पे नहीं पे करना पड़ेगा, तो अच्छी एप्लीकेशन है, ज़रूर आइएगा। विकेट कीपर सेक्शन से देखो क्विंटन डिकॉक, जॉनसन चार्ल्स दोनों को फिलहाल सेफ्टी पर्पज से स्मॉल लीग की टीम में तो इनफैक्ट दोनों को ही लेके चलिएगा। टीम साइफर्ट ग्रैंड लीग के परफेक्ट खिलाड़ी रहेंगे, स्पेशली जब इनकी टीम फर्स्ट इनिंग में बैट करे। अब देखो बैटिंग सेक्शन से फैफ डुप्लेसिस इंपॉर्टेंट है, भानुका राजापक्सा फर्स्ट बैट में जीएल में ट्राई कर लेना, मिलर को भी जीएल में ट्राई करना, पॉवेल देखो एक अच्छे हार्ड हिटर बैटर है, ठीक है, वैसे फर्स्ट इनिंग में ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अब देखो स्मॉल लीग में पॉवेल राजापक्सा मिलर को लेने से बेहतर मैं आप लोगों को आ, एलिक एक्टेंजी और ए ए अगस्टी, एक एक मिनट यहाँ पे मैं दिखा देता हूँ। हाँ, इन दोनों को मैं सजेस्ट कर सकता हूँ बैटिंग क्रम को देखते हुए, ठीक है। अगर लेना ही चाहते हो तो एटेंजी को ले लो, ठीक है, क्योंकि इन लोगों का बैटिंग क्रम तीनों का जो ऊपर से है, पॉवेल राजापक्सा और मिलर काफ़ी नीचे है, तो इनसे बेहतर एक्टेंजी और अगस्टी हो सकते हैं। लेकिन फिलहाल एक बैटर को मैं लॉक करता हूँ। ऑलराउंडर सेक्शन में आते हैं तो Holder, Roston Chase, David Wiese, Rahkeem Cornwall, ये चारों इंपॉर्टेंट है। कैलिन को जीएल में ट्राई कर लेना, ओपन करेंगे। बॉलिंग का तो कोई श्योरिटी नहीं है, लेकिन ओपन करेंगे तो ग्रैंड लीग में परफेक्ट खिलाड़ी है भाई, मात्र बीस परसेंट लोग ले जा रहे हैं। खैरी प्यारी को भी जीएल में देख लेना, डिस्करेक्ट को भी जीएल में ही देख लेना। Naeem Young as a batter खेल रहे हैं, जबकि एज अ बॉलर इनको खेलना चाहिए था। तो बॉलिंग सेक्शन से नूर अहमद चाहे किसी भी इनिंग में फिलहाल तो बॉलिंग करें, इंपॉर्टेंट है, लेकिन स्पेशल ये सेकंड इनिंग के बॉल में रहेंगे, ठीक है। महक थिशना स्पेशल रहेंगे, ये भी सेकंड इनिंग के बॉल में मस्ट पिक वाले पिक रहने वाले हैं। बाकी ओबेड मकोय या फिर देखो महेश तीक्ष्णा को मैं ड्रॉप करके जोसेफ और नवीन को फिलहाल अपने टीम में लेके चल रहा हूँ। बाकी टॉस के बाद देखा जाएगा, महेश तीक्ष्णा मैं सेकंड इनिंग में ट्राई करूंगा लेने को। और अगर टीम की बात की जाए तो फिलहाल ये ग्यारह खिलाड़ियों की टीम बनकर रेडी हो रही है, जहां पे देखो कैप्टनसी मैंने रोस्टन चेज को दे के चल रहा हूं, क्योंकि सामने आप लोगों को बताता चलूँ भाई तीन लेफ्ट हैंडर है, ठीक है। और सेम कॉन्सेप्ट आप लोग महेश तीक्ष्णा के साथ भी लगा सकते हो, लेकिन मैं रोस्टन चेज पे ज़्यादा रिलाई कर रहा हूं क्योंकि ये बैटिंग भी ऊपर करेंगे तो ये कैप्टन इंपॉर्टेंट लग रहे हैं। वाइस कैप्टनसी की बात की जाए तो मैं रोमन रकीम कॉर्नवाल के साथ जा रहा हूँ। आप होल्डर के साथ, वीज के साथ जा सकते हो। दुनिया क्या कर रही है भाई, चौवन परसेंट लोग यहाँ से डिकॉक के साथ जा रहे हैं। अगर डिकॉक आउट हो जाता है, सपोज अगर आउट हो जाता है ना, तो वो चौवन परसेंट लोगों का मैच ही स्टार्टिंग में ख़त्म हो जाएगा। तो स्मॉल लीग में रिस्क रहेगा नहीं करना, क्योंकि अगर चालीस पचास कर देते हैं प्लस इनके पास अगेन विकेट कीपरिंग का एडवांटेज है, तो ये अच्छे भी हो सकते हैं। लेकिन मैं मान के चल रहा हूँ कि आज इनको जोसेफ फंसा सकते हैं, तो इस चीज़ का ध्यान रहे। तो मैं ऑलराउंडर पे ज़्यादा फोकस कर रहा हूँ, जो कि बैटिंग बॉलिंग दोनों तरफ से पॉइंट देने की काबिलियत रखते हैं। बाकी उम्मीद है अगर आप वीडियो देखे होगे तो खुद से बेहतर टीम बना सकते हो। और अगर इस मैच से रिलेटेड कोई डाउट है या फिर मेरे बारे में कुछ जानना चाहते हो तो कमेंट कर सकते हो। बाकी सोशल मीडिया हैंडल्स का लिंक मेरा इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, आप मुझे फॉलो कर सकते हो। जो भी सवाल हो आप मुझसे पूछ सकते हो। बाकी दोनों एप्लीकेशन का लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, आप दोनों पे साइन अप कर लेना। तो उम्मीद है वीडियो पसंद आई तो लाइक करना, जो लोग चैनल पे नए होंगे सब्सक्राइब करेंगे। बाकी telegram पे आप लोग जरूर जुड़ जाइएगा, मैच की जो भी अपडेट आएगी मैं आपको यहाँ पे कर दूंगा। बाकी मिलते हैं एक और अच्छी वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।